नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप देखेंगे प्रकाश का अपवर्तन के द्वारा ध्रुवण। सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि प्रकाश का ध्रुवण होता क्या है, ध्रुवित प्रकाश कैसे प्राप्त होता है। देखिए, ये हमारे पास में है कोई साधारण प्रकाश किरण और वो इस डायरेक्शन में गति कर रही है, तरंग संचरित हो रही है। तो इस तरंग के चारों ओर सभी संभव दिशाओं में चारों ओर, इस तरंग के लंबवत चारों ओर प्रकाश सदिश उपस्थित होते हैं। प्रकाश सदिश का मतलब है विद्युत क्षेत्र सदिश उपस्थित होते हैं। अब किसी भी प्रक्रिया के द्वारा इन प्रकाश सदिशों को एक तल में यदि व्यवस्थित कर दिया जाता है तो उस प्रक्रिया को, उस घटना को हम प्रकाश का ध्रुवण कहते हैं। और देखिए दोस्तों, जो साधारण प्रकाश होता है उसको हम अध्रुवित प्रकाश कहते हैं। क्या कहा जाता है? अध्रुवित प्रकाश कहा जाता है। और ध्रुवण के पश्चात जो हमें प्रकाश मिलता है उसे हम ध्रुवित प्रकाश कहते हैं। तो ध्रुवण की प्रक्रिया से हमें अध्रुवित प्रकाश से ध्रुवित प्रकाश मिलता है। अब ध्रुवित प्रकाश प्राप्त करने की विभिन्न विधियां हैं और उन विभिन्न विधियों में से एक विधि है अपवर्तन के द्वारा ध्रुवण। देखिए, प्रकाश का ध्रुवण हम परावर्तन के जरिए कर सकते हैं, अपवर्तन से कर सकते हैं, द्विअपवर्तन के द्वारा भी प्रकाश का ध्रुवण किया जा सकता है, द्विवर्णता के द्वारा भी प्रकाश का अपवर्तन किया जा सॉरी ध्रुवण किया जा सकता है, प्रकीर्णन की घटना से भी हम प्रकाश का ध्रुवण कर सकते हैं। तो विभिन्न विधियां हैं, उनमें से एक प्रमुख जो विधि है, आसानी से समतल ध्रुवित प्रकाश प्राप्त करने की जो विधि है वो है अपवर्तन द्वारा ध्रुवण। देखिए इसमें क्या, कैसे प्रकाश ध्रुवित होगा। हम अध्रुवित प्रकाश से ध्रुवित प्रकाश प्राप्त करने के लिए कुछ कांच की प्लेटें लेंगे और उन्हें एक विशेष एंगल पर एक दूसरे के समांतर रखेंगे। तो उन पर आपतित होने वाली जो प्रकाश की किरणें होगी वो कुछ हिस्सा उनका परावर्तित हो जाएगा, कुछ हिस्सा उनका अपवर्तित हो जाएगा। और उन कांच की प्लेटों में से अंत में से जो प्रकाश गुजरता है वो ध्रुवित प्रकाश होता है। देखिए, मैं एक डायग्राम के जरिए आप लोगों को समझाता हूं कि ये हमारे पास में कुछ कांच की प्लेटें हैं। इस तरीके से हमने इन कांच की प्लेटों को रखा है। ये हमारे पास में एक कांच की प्लेट है, ये कोई दूसरी कांच की प्लेट है। इस तरीके से हम कांच की प्लेटों को दिखा रहे हैं दोस्तों। ये जो कांच की प्लेटें हैं एक विशेष एंगल पर झुकी हुई है।
इस तरीके से झुकी हुई है। अब यदि इनके ऊपर कोई हम समतल ध्रुवित प्रकाश को आपतित करवा दें, सॉरी अध्रुवित प्रकाश या साधारण प्रकाश को आपतित करवा दें, ये हम इन कांच की प्लेटों पर अध्रुवित प्रकाश किरण, अध्रुवित प्रकाश किरण को आपतित करवा रहे हैं। ये हमारे पास में है कुछ समांतर कांच की प्लेटें, समांतर कांच की प्लेटें हैं, पारदर्शी कांच की प्लेटें हैं। ये जो हमने रेखा दिखाई है वो है अध्रुवित प्रकाश, और अध्रुवित प्रकाश को हम इस तरीके से दिखाते हैं, दिखाया जाता है। ये अध्रुवित प्रकाश है दोस्तों। इसमें प्रकाश सदिश तरंग संचरण की दिशा के लंबवत चारों ओर उपस्थित होते हैं और उन्हें हम इस तरीके से दिखा सकते हैं। यहां पर हम प्रकाश सदिशों को बोर्ड के तल में, और ये जो डॉट है वो ये बता रहा है कि प्रकाश सदिश बोर्ड के तल के लंबवत भी उपस्थित होते हैं। ये हमारे पास में है अध्रुवित प्रकाश किरण। अब ये जो अध्रुवित प्रकाश किरण है दोस्तों, इसका ये इन समांतर कांच की प्लेटों पर आपतित होती है, तो ये दो टुकड़ों में टूट जाएगी। एक हिस्सा इसका परावर्तित हो जाएगा इस तरीके से और दूसरा हिस्सा इसका अपवर्तित हो जाएगा। एक हिस्सा इसका परावर्तित हो जाता है दोस्तों, दूसरा हिस्सा इसका अपवर्तित हो जाता है। तो परावर्तित वाले हिस्से से हमारे को यहां पर कोई लेना देना नहीं है। ये जो अपवर्तित हुआ हिस्सा ये थोड़ा सा ध्रुवित हो जाता है, आंशिक रूप से ध्रुवित हो जाता है, उसका कुछ हिस्सा ध्रुवित हो जाता है। फिर यहां से बार बार यहां से कुछ हिस्सा यहां पर आया, फिर यहां से भी इस पृष्ठ के ऊपर भी प्रकाश की किरणों का परावर्तन तथा अपवर्तन फिर से होता है दोस्तों। तो ये परावर्तन अपवर्तन की घटना प्रोसेस है वो लगातार चलती रहेगी, इस तरीके से चलती जाती है और इसका एक हिस्सा परावर्तित हो जाएगा, एक हिस्सा अपवर्तित हो जाएगा। तो ये जो परावर्तित वाला प्रकाश है वो भी आंशिक रूप से ध्रुवित होता है और इसका जो अपवर्तन के पश्चात जो प्रकाश की किरण हमें प्राप्त होती है वो जो प्रकाश की किरण है दोस्तों वो पूर्णतया ध्रुवित प्रकाश किरण होती है। हमें जो मिलने वाली यहां पर प्रकाश की किरण है वो पूर्णतया ध्रुवित प्रकाश की किरण होती है, उसे हम इस तरीके से दिखा सकते हैं दोस्तों।
इस तरीके से दिखाया जा सकता है। ये हमारे पास में है ध्रुवित प्रकाश किरण, और ध्रुवित प्रकाश किरण के अंदर प्रकाश सदिश सिर्फ एक ही तल में उपस्थित होते हैं और ये जो प्रकाश सदिश हैं वो बोर्ड के तल में है। समतल ध्रुवित प्रकाश, समतल ध्रुवित प्रकाश है, ये बोर्ड के तल में मौजूद हैं। इसमें प्रकाश सदिशों के कंपन सिर्फ एक ही है। यहां पर हमने डॉट नहीं दिखाया, इसका मतलब है कि ये प्रकाश है वो ध्रुवित हो गया है। यहां पर ये प्रकाश अध्रुवित प्रकाश है। तो दोस्तों ये था अपवर्तन द्वारा ध्रुवण। एक बार इसको फिर से समझ लेंगे कि जब हम साधारण प्रकाश या अध्रुवित प्रकाश को समांतर पारदर्शी कांच की प्लेटों से गुजारते हैं तो अपवर्तित होने वाला प्रकाश समतल ध्रुवित प्रकाश होता है। साधारण प्रकाश किरण जब कांच की प्लेट पर आपतित होती है तो उसका कुछ हिस्सा परावर्तित हो जाएगा, कुछ हिस्सा उसका अपवर्तित हो जाएगा और अपवर्तित होने वाला प्रत्येक प्लेट से अपवर्तित होने वाला जो प्रकाश है वो आंशिक रूप से ध्रुवित होगा, बार बार उसका ध्रुवण होगा और अंत में जो हमें प्रकाश प्राप्त होगा वो ध्रुवित प्रकाश प्राप्त होगा। तो दोस्तों ये था अपवर्तन द्वारा प्रकाश का ध्रुवण। आज के इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद दोस्तों।